हेलो फ्रेंड्स, Sangita kitchen में आप सबकी स्वागत है। तो चलिए आज बनाते हैं गाजर के हलवा, जो बनाने में बहुत कम समय लगता है, खाने में बहुत स्वादिष्ट होता है। तो फ्रेंड्स चलिए बनाते हैं। इससे पहले फ्रेंड्स अगर हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, ताकि अगला वीडियो भी मैं आपके सामने लेके आऊँ। तो देखिए इस तरीके से गाजर का हलवा बनता है फ्रेंड्स। तो चलिए बनाते हैं। तो देखिए यहाँ पे मैंने करीब करीब एक किलो गाजर ले रखी हूँ। इस गाजर को अच्छे से छील दूँगी ऊपर से। ये देखिए इस तरीके से सारे गाजर को छील देना है अच्छे से। तो देखिए मैंने सारे गाजर को छील के अच्छे से वॉश कर रखी हूँ। अब इसको ग्रेटर से ग्रेट कर देती हूँ इस टाइप से। आप इस तरीके से फ्रेंड्स बनाओगे तो खाने में बहुत स्वादिष्ट होगा। थोड़ा समय तो लगेगा लेकिन खाने में बहुत स्वाद। आप चाहो तो कुकर में भी आप डायरेक्ट सीटी लगाकर गाजर उगला सकते हो, लेकिन स्वाद नहीं आता उस तरीके से। ये देखिए मैंने सारे गाजर को ग्रेट कर दी। अब ऑलरेडी मैं कढ़ाई गरम कर रखी हूँ। इसमें करीब करीब दो कप मैं घी डाल देती हूँ। देसी घी है ये। मेरा स्पून है जो काफ़ी बड़ा है। आप अगर स्पून से डालो आप घी तो करीब करीब पाँच छः स्पून डालना, जो रूटीन में यूज़ करते हैं स्पून। अब देखिए घी गर्म हो गया था, सारा मैं गाजर को इसमें डाल दी। अब इसे दो से तीन मिनट तक भूनूँगी ताकि गाजर थोड़ा सॉफ्ट हो जाए भूनने के बाद। इस तरीके से इस टाइप से भून देना है। देखिए कितना सॉफ्ट हो गया गाजर अब। अब इसमें मैं एक किलो गाजर में डेढ़ किलो दूध ले रखी हूँ। दूध है जो उबला हुआ है और इस उबले हुए दूध को मैं अब इस गाजर में डाल देती हूँ। ये देखिए मलाई के साथ गाजर दूध है जो मैं गाजर में डाल दी। और फ्रेंड्स इसको गैस को मीडियम पे ही रखिएगा और इसे चलाते रहना है, हाथ रोकिएगा नहीं वरना ये नीचे चिपकने का डर होता है। जो दूध है ना वो चिपकने का डर होता है। ये देखिए चलाते हुए इतने चलाना है, तब तक चलाना आपको जब तक ये दूध अच्छे से गाजर में सूख सोख ना ले अच्छे से। ये देखिए इस टाइप से। अब इधर मैं वन कप शुगर, हाफ कटोरी काजू, हाफ कटोरी बादाम और एक कटोरी मावा ले रखी हूँ। अब जो शुगर है ना एक कप मैं इसमें डाल देती हूँ। आप अपने हिसाब से शुगर डालिएगा अपने स्वाद के अनुसार। अब इसमें डाल करके गाजर में अच्छे से मिलाने हैं। तब तक मिलाना जब तक कि ये चीनी मेल्ट ना हो जाए अच्छे से। ये देखिए आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर भी है गाजर का। अब जो ड्राई फ्रूट था ना, उसको मैं क्रश कर रखी थी, ये ड्राई फ्रूट इसमें डाल करके इस दोबारा से गाजर में अच्छे से मिक्स करके चलाना है थोड़ा दो मिनट तक, ताकि ड्राई फ्रूट भी है ना अच्छे से उसमें गाजर में भुन जाए, मिक्स हो जाए। ये देखिए, अब जो मावा है ना, वो मावा को मैं इसमें डाल देती हूँ और अच्छे से चला देती हूँ। इसे भी दो मिनट तक चला दूँगी ताकि मावा गाजर में अच्छे से मिक्स हो जाए। आप देख सकते हैं फ्रेंड, कितना अच्छा स्वादिष्ट गाजर का हलवा हमारा बन रहा है। आप इस तरीके से ज़रूर बनाना और हमें कमेंट्स में ज़रूर बताना कि आपकी हलवा गाजर की कैसी बनी है। ये देखिए, अब इसमें मैं वन टेबल स्पून इलायची का क्रश किया हुआ है। आप जब भी हलवा या कुछ बनाओ तो इलायची को क्रश करके डालो, उसकी स्वाद बहुत अच्छी आती है। देखिए अब इस हलवे में कितना अच्छा हलवा तैयार है, बहुत ही अच्छा। देखिए फ्रेंड्स, हमारा हलवा तैयार हो चुका है गाजर का। Thank you.